चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की भी टेक अपडेट आज भी दोस्तों बहुत ही गर्मा गरम दोस्तों टेक अपडेट ले के आया हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों वाटसाप के तरफ से आज दो अपडेट आया है पहला जो है दोस्तों कि ऐसा सर्वे किय गया जिसमें पता चला है दोस्तों कि 82% हिंदुस्तानी अपना WhatsApp चोड़ कर दोस्तों दूसरे प्लेटफॉर्म पर सुच होने वाले है इस तरह ही कुछ खबर आई है क्योंकि दोस्तों सिगनल हो गया या फिर दोस्तों दूसरे चैट जो जिसमें होते हैं वो लोग इतना का है सारा हमें डिटेल दीजे वरना आप विड्रॉल केजिए तो यह दोस्तों बहुत ही जल्दी होने वाला है अगर यह होता है दोस्तों तो बहुत ही जबर्जस्त होगा हमारे लिए भी आपके लिए भी चलिए दोस्तों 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 JBL का दोस्तो soundbar लगा है जो 100W का है दोस्तो जिसमें दोस्तो 2GV RAM 16GV internal memory के साथ ये आता है दोस्तो 500 nits का दोस्तो brightness वागरा दिया गया है Amazon वागरा में ये मिल रहा अगर आप buy करना चाहते तो कर सकते हैं दोस्तो A plus panel इसमें दिया जाता है जो काफी जबरजस इसको बनाता है बात करते हैं दोस्तो Bluetooth 5 का दोस्तो इसमें support दिया गया RJ45 और बहुत सारी चीज़ दी गई है अगर आप interested है दोस्तो TV में तो view का देखिए मैं TCL का ऐसे भी unboxing किया हूँ दे दे रहा हूं दोस्तो card में जाके देख सकते काफी जबरजस टीवी है चलिए दोस्तो अगली जो अपडेट आ रही है वो दोस्तो मीडिया टेक के तरफ से आ रही है ऐसा बताया जा रहा कि मीडिया टेक के एक और दोस्तो chipset आने वाला है लेकिन दोस्तो 2022 में आने वाला है 5NM technology पे आएगा दोस्तो और बहुत ही powerful होगा Dimensity 2000 इनको डायरेक्ट करने चाहिए Dimensity 3000 इस तरह का रहता तो दोसायद ये दोस्तो Avengers से मिल सकते थे लेकिन 2000 दोस्तो 2022 में आने वाला है जो 5NM technology पे आएगा दोस्तो 5G chip होगा दोस्तो अगर ये टेक अपडेट आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएए ताकि इस तरह का इंट्रेश्टिंग वीडियो आपको मिल सके चलिए बात करते है दोस्तो और शौमी के तरफ से बहुत सारी खबरे आई है पहला जो है दोस्तो शौमी ने अपना रिपब्लिक डेस सेल अनॉंस कर दिया है जिसमें दोस्तो रेडमी का नोट 9 प्रो अगया रहा इस अब में भारी डिसकॉंट मिल रही है तेरा 14 हजार में मिल रहा है दोस्तो 512 GB का SSD इसमें दिया गया है बात करते हैं ग्राफिक काड की तो एंवेडिया का 250 दोस्तो ग्राफिक काड वन जीवी का इसमें डाला गया है और इसकी जो प्राइज है दोस्तो 43,000 है तो इस तरह का कुछ है अगर आप इंटरेश्टेड है तो ले सकते हैं पूर आइफाइब 10 जनरेशन में दोस्तों यह मिल रहा है यह डाइमन सेटी 1200 प्रोसेसर के साथ आएगा आपको पता ही है अब इसमें 5000 एमेज बैटरी होगी यह 6000 की होगी जब यह आगा तो आपको सारी डिटिल देंगे बात करते हैं दोस्तों रियल्मी के तो रियल्मी के तरफ से बहुत सारी अपडेट आईए पहला जो है रियल्मी सी टुवल यह दोस्तों चार्जी विरान 64 जीव इंटरनल मेमोरी के साथ दोस्तों आज इसका एक और एडिशन आया है जिसका प्राइस दोस्तों 10,000 है हो रहा है इस तरह का कुछ इए मैं दोस्तों डेखने को मिलेगा यह किस तरह हो गाया जब या तो आपको सारी डिटेल देंगे बात करते हैं दोस्तों रियल्मी एक सीरीज की तो मादव सेट ने ट्वीट किया और बताया है दोस्तों उनका कुछ टीजर वगरा आगया और उसमें एक्स लिख रहा है जो दोस्तों ऐसा भी बताया है जा रहा है कि यह स्नाइब ड्रैगन ट्रीपल एट प्रोसेसर के साथ आ ड्यमन सिटी 1000 वला दोस्तों प्रोसेसर वगरा दीख रहा है और यह ऐसा बताया जा रहा है कि यह इंडिया में रियल्मी वी 15 या वी 19 के नाम से आएगा दोस्तों जब यह आएगा तो आपको सारी ख़बर देगें दोस्तों अगली ख़बर की तरह बढ़ते हैं तो बात कर दोस्तों कैपरी इंबोट रोलर का नया सीरीज आने वाला है कैपरी नाम का जिसमा दोस्तों कैपरी पलस एक फोन होगा जिसका नाम दोस्तों अक्च्छल में रहेगा मोटो जी 30 अब यह जो फोन है दोस्तों बहुत ही जबर्जस लग रहा वाटर टॉप डिस्प्ले के 50 मेगा पिक्सल यह 10 मेंगे पिक्सल ऑব गजब सब्सक्राइब बअने वार मेट होने वाला इस में गिंबल कैमरा इस तरے की कुछ हबर आ रही है आप देखिए यह जब फोन आएगा दोस्तों तो आपको सारी डि डिटेल देंगे और बताएंगे कि यह किस स्थारति अर दोस्तों सुपर एमोलेट डिस्पले वागरा होने वाला और 65 वाट का फार्स चार्जिंग भी देखने को मिल रहा है बैटरी कैपेसिटी वागरा पता नहीं चला दोस्तों जब आएगा तो आपको सारी डिटेल देंगे वैसे दोस्तों वीवो ना आज लॉंच कर दिया है व 5000 मिलियंपेर के बैटरी और इसी तरह का है दोस्तों तो उतना ज्यादा खुछ नहीं है लेकिन इसका जो श्टोरेज है वो 6GB RAM 128GB इंटरनल मेमोरी के साथ इस प्राइज में आता है मतलब 15,000 में दोस्तों ये फोन मिल रहा है अगर आप लेना चाहते इंटरेश्टेड है त दोस्तों जो 5G फोन होगा 64 Megapixel का दोस्तों इसमें Quad camera होने वाला है इस तरह ही कुछ खबर आ रही है और headphone jack वगएर भी देखने को लग रहा है दोस्तों तो काफी जवर्जास फोन है जब ये इंडिया में आएगा तो देखेंगे किस प्राइज के साथ आएगा लेकिन ये ROG 5 ये जो फोन है दोस्तों एक बंदल यूस कर रहा है ट्रेन में है या फिर मेटरो में इस तरह की कुछ खबर आ रही है और देखने में दोस्तों काफी स्टाइलिस लग रहा है दोस्तों इसमें भी ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल रहा है लेकिन जवर्जास और नए मामान है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ये इस तरह का अमेजिंग वीडियो में आपको देते रहते हैं चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में सब्सक्राइब के लिए